फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे वेव ट्रैप और सीवीटी के वर्किंग के बारे में। आज से कुछ हफ्ते पहले मैंने वेव ट्रैप और सीवीटी के एक जनरल कॉन्सेप्ट पर वीडियो बनाया था कि वेव ट्रैप क्या होता है, सीवीटी क्या होता है, ट्रांसमिशन सेक्शन में हम लोग वेव ट्रैप को क्यों यूज़ करते हैं, सीवीटी को क्यों यूज़ करते हैं, इन दोनों का पर्पस क्या होता है पावर सिस्टम में, इस पर मैंने ये वीडियो ऑलरेडी बनाकर रखा है। तो ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने से वेव ट्रैप और सीवीटी से रिलेटेड एक जो जनरल कॉन्सेप्ट है वो आपके माइंड में पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो में बहुत से व्यूअर्स ने मुझे कमेंट किया था कि सीवीटी और वेव ट्रैप जो काम सबस्टेशन में कर रहे हैं ये बेसिकली किस कॉन्सेप्ट पर कर रहे हैं। अगर कोई हमसे ये पूछे कि सीवीटी कैसे काम करता है, वेव ट्रैप कैसे काम करता है, तो दो चार सेंटेंस में इसका जवाब कैसे दिया जाए, इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाइए। तो आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि शॉर्ट में किस फॉर्मूले को बेसिस बना के, किस फॉर्मूले का रेफरेंस लेकर आप ये इजीली बता सकते हैं कि सीवीटी जो काम कर रहा है वो कैसे कर पा रहा है और वेव ट्रैप जो काम कर रहा है वो कैसे कर पा रहा है। तो दोस्तों, इस इंपॉर्टेंट वीडियो को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको शॉर्ट में ये बता देता हूं कि वेव ट्रैप और सीवीटी बेसिकली काम क्या करते हैं। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो उस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, उस वीडियो में आपको पूरी तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए, हमारा जो ट्रांसमिशन सेक्शन होता है, इस ट्रांसमिशन में बेसिकली दो टाइप के सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट करते हैं। एक तो होता है पावर सिग्नल और एक होता है कम्युनिकेशन सिग्नल। एक साइड से दूसरे साइड तक या एक सबस्टेशन से दूसरे सबस्टेशन हम लोग जो पावर को ट्रांसमिट कर रहे हैं, इसी को हम लोग पावर सिग्नल कह रहे हैं, जो 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर नॉर्मली किया जाता है। एक होता है कम्युनिकेशन सिग्नल। आपके माइंड में सवाल यह आएगा कि कम्युनिकेशन सिग्नल की हमें रिक्वायरमेंट क्या है। तो देखिए, एक सबस्टेशन से दूसरे सबस्टेशन के बीच में जो कम्युनिकेशन किया जाता है, उस कम्युनिकेशन के लिए हमें कम्युनिकेशन सिग्नल को भी ट्रांसमिट करना पड़ता है। तो इसीलिए ट्रांसमिशन सेक्शन में नॉर्मली दो टाइप के सिग्नल्स काम करते हैं। यहाँ दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि जो पावर सिग्नल्स हैं, पावर सिग्नल्स तो 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट किए जाते हैं, लेकिन जो कम्युनिकेशन सिग्नल्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी पर इनका ट्रांसमिशन होता है। जो कम्युनिकेशन सिग्नल्स होते हैं वो बेसिकली 3 किलो हर्ट्ज से 800 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी का लेवल में ही बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। पावर सिग्नल 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट हो रहे हैं और जो कम्युनिकेशन सिग्नल है इनकी स्टार्टिंग रेंज ही 3 किलो हर्ट्ज है, जो 3 किलो हर्ट्ज से 800 किलो हर्ट्ज के बीच में किसी भी रेंज में ट्रांसमिशन किया जा सकता है। अब दोस्तों जो वेव ट्रैप होते हैं ये एक्ट करते हैं as a low pass filter. Low pass filter का सिंपल सा मतलब ये होता है कि ये लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को तो अलाउ करेंगे और हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल को ब्लॉक करेंगे। अब हमारे पास दो सिग्नल्स हैं, एक है पावर सिग्नल जो 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट हो रहा है, एक है कम्युनिकेशन सिग्नल जो बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट हो रहा है। अब आपका जो वेव ट्रैप है जो एक्ट कर रहा है as a low pass filter, ये लो फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को तो पास ऑन होने देगा और हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को ब्लॉक कर देगा।
इसका मतलब ये है कि आपका जो वेव ट्रैप है ये पावर सिग्नल को तो अलाउ करेगा और आपके जो कम्युनिकेशन सिग्नल है इसको पूरी तरीके से ब्लॉक कर देगा। अब दोस्तों आप सबके माइंड में सवाल ये आ रहा था कि ये जो वेव ट्रैप है ये wave trap low frequency signal को अलाउ कर रहा है और हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल को ब्लॉक कर रहा है, पर ये ऐसा कर कैसे पा रहा है, इसके पीछे कौन सा फॉर्मूला, कौन सा मैथमेटिकल इक्वेशन काम कर रहा है। तो देखिए जो वेव ट्रैप होता है ये हाईली इंडक्टिव इन नेचर होता है। अब अगर आपको इंडक्टिव रिएक्टेंस का फॉर्मूला पता हो तो इंडक्टिव रिएक्टेंस को हम लोग एक्सएल कहते हैं। इसका फॉर्मूला होता है टू पाई एफ एल। अब दोस्तों ये जो एक्सएल है, ये जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है, इसका सिंपल सा मतलब ये है कि ये कितने करंट को ओपोज करेगा। करंट ओपोजिशन को ही हम लोग इंडक्टिव रिएक्टेंस कहते हैं। अब आप ये देखिए कि ये जो एक्सएल है ये फ्रीक्वेंसी के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्योंकि XL equals to two pi F L हमारा फॉर्मूला है। इसका मतलब ये है कि फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी आपके करंट का ओपोजिशन भी उतना ज़्यादा बढ़ता जाएगा। अब हमारी जो कम्युनिकेशन सिग्नल्स है, ये कम्युनिकेशन सिग्नल्स की जो फ्रीक्वेंसी है ये बहुत ज़्यादा हाई है, 3 किलोहर्ट्ज़ से 800 किलोहर्ट्ज़ के बीच में है। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है करंट का ऑपोजिशन भी बढ़ रहा है। तो अगर आपका कम्युनिकेशन सिग्नल इतने हाई फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट किया जाएगा तो उसके रिलेटेड जो भी करंट है उसको आपका वेव ट्रैप पूरी तरीके से अपोज कर देगा, क्योंकि जो एक्सएल है वो आपके फ्रीक्वेंसी के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ये मैथमेटिकल इक्वेशन काम करता है आपके वेव ट्रैप के वर्किंग को लेकर कि आपकी फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी आपके करंट का ऑपोजिशन भी उतना ज़्यादा होगा और आपका कम्युनिकेशन सिग्नल इतने हाई फ्रीक्वेंसी पर ट्रांसमिट हो रहा है इसलिए आपका वेव ट्रैप उसको पूरी तरीके से ब्लॉक कर रहा है। अब दोस्तों बात आती है सीवीटी की। देखिए जैसे आपका wave trap low pass filter है, वैसे ही सीवीटी हाई पास फिल्टर है। हाई पास फिल्टर का मतलब यह है कि आपका जो सीवीटी है ये हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल को तो अलाउ करेगा और लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को ब्लॉक कर देगा। तो आपका जो सीवीटी है ये हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल को तो पास ऑन कर देगा। इसका मतलब ये है कि जो कम्युनिकेशन सिग्नल है उसको तो ये अलाउ करेगा, उसको तो ये पास कर देगा, और जो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल है, आपके जो पावर सिग्नल है जो 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी पर वर्क कर रहे हैं, उसको ये ब्लॉक कर देगा। अब सवाल ये आता है कि ये किस मैथमेटिकल इक्वेशन पे बेस्ड कॉन्सेप्ट पर वर्क कर रहा है। तो देखिए आपका जो सीवीटी है ये Capacitive Voltage Transformer है। इसका मतलब है ये कैपेसिटिव इन नेचर है। आपके जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है इसको हम लोग एक्ससी कहते हैं। जैसे इंडक्टिव रिएक्टेंस को एक्सएल कह रहे थे, इसको हम लोग एक्ससी कहेंगे। एक्ससी का फॉर्मूला होता है one upon two pi F C. अब यहाँ पर आप देखिए कि फ्रीक्वेंसी के साथ आपका जो एक्ससी है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। एक्ससी का मतलब ही यही है कि करंट ऑपोजिशन आपके सर्किट में कितना रहेगा। फ्रीक्वेंसी आपके एक्ससी के साथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब यह है कि फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी करंट का ऑपोजिशन उतना कम होगा। अब फ्रीक्वेंसी आपके कौन से सिग्नल में ज़्यादा है? फ्रीक्वेंसी आपके कम्युनिकेशन सिग्नल में ज़्यादा है।
तो फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी आपके करंट का ऑपोजिशन उतना कम होगा, क्योंकि ये दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और फ्रीक्वेंसी आपके कम्युनिकेशन सिग्नल की बहुत ज़्यादा है, इसलिए करंट का ऑपोजिशन बहुत कम है, ये ईजिली पास ऑन हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी जितनी कम होगी करंट का ऑपोजिशन उतना ज़्यादा होगा। फ्रीक्वेंसी किसकी कम है? आपके पावर सिग्नल की कम है, सिर्फ 50 हर्ट्ज है, तो इतनी कम फ्रीक्वेंसी है तो करंट का ऑपोजिशन बहुत ज़्यादा है, ये पावर सिग्नल को पूरी तरीके से ब्लॉक कर देगा। तो दोस्तों ये दो मैथमेटिकल फॉर्मूला आप ध्यान में रखिए, ये दो फॉर्मूले के बेसिस पर आप इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आपका जो वेव ट्रैप है वो क्यों एक पर्टिकुलर सिग्नल को ही अलाउ कर रहा है और आपका जो CVT है वो क्यों एक पर्टिकुलर सिग्नल को ही अलाउ कर रहा है। तो दोस्तों वेव ट्रैप और CVT किस मैथमेटिकल इक्वेशन पर काम कर रहे हैं, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, ये फॉर्मूला अप्लाई कैसे होता है, ये बहुत मेन चीज़ थी इस पूरे वीडियो की। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.